न्यूजी लेंड वंडे स्रीज के मुकाबले में आया सुमन गिल का तूफान बल्ले से मचाई ऐसी तबाही की ठोग डाला दोरा सतक बताएंगे पूरी वीडियो की जानकारी इससे पहले आप अगर सुमन गिल को खतरनाक बिस्पोटक बलेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिये आपकी जानकारी के लिए बतादे कि भारत और न्यूजी लेंड के बीच तीन मैचों की वन्डे स्रीज का पहला मुकाबला है धरबाद के राजियो गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जा रहा है भारत ने टॉट जीत कर पहले बलेबाजी करने का फैसला किया और आपको बता दे कि भारत ने न्यूजी लेंड के सामने 350 रन का लच रख दिया है भारत ने निर्धावित पचास ओर में 8 विकेट गमा कर 349 रन जुटाए ओपनर सुमन गिल ने भी स्पोर्टक बलेबाजी करते हुए वंडे करियर का पहला 12 सतक ठोग डला उन्होंने 149 गेंडों का सामना करने के बाद 208 रन ठोग डले और आपके जानकारी के लिए बता दे कि सुमन गिल ने अपनी पारी के दोरान 19 चौके और 9 खतरनाक चक्के ठोग डले सुमन गिल ने वन 400 और में छकों के हैट्रिंग लगाकर डबल सेंचरी अपनी पूरी कर ली न्यूजी लेयन के लिए हैंडरे सिलफी और डेरिल मिचल ने दो-दो विकेट चटका है जबकि लकी फगूसन, बलेर टिकनर और मिचल सैटनर एक-एक विकेट चटकाया अगर यह वीडियो की जानकारी आपको पसंद आई है और आप सुमन गिल के दोरे सतक से खुस हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहें